हेलो एवरीवन, मेरा नाम NIhal Chand है और मैं राजस्थान के बीकानेर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूँ। UPSC Indian forest service exam 2023 में मैंने सिक्सटी फिफ्थ रैंक का सिक्योर करी है with mathematics and forestry optional. मेरी स्टडी बीएससी किया है मैंने महाराजा कॉलेज जयपुर से। उसके बाद मैंने MSc in mathematics from IIT Ropar और उसके साथ ही साथ गेट और जेआरएफ एग्ज़ाम भी पास हो गए थे। Since then I have been preparing for civil services and uh, forest service examination with uh, mathematics as an optional. तो आज हम Mathematics की स्ट्रेटजी और सोर्सेज डिस्कस करेंगे यहाँ पे। और इस साल मेरे Mathematics में 218 मार्क्स है out of 400 marks in forest service examination. तो let us start the strategy for mathematics optional. तो सबसे पहले मैं, ये मेरा एक्चुअली थर्ड इंटरव्यू था, तो Mathematics में मेरे मार्क्स इम्प्रूव हुए। पहले इंटरव्यू के टाइम मेरे Mathematics में मार्क्स 177 थे, उसके बाद 198 एंड इस साल 218 मार्क्स आए। तो कैसे इम्प्रूव किया और क्या-क्या पहले गलतियाँ हुई थी जिसकी वजह से मार्क्स कम आए थे, और क्या मिस्टेक्स नहीं करनी चाहिए, क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है, क्या चीज़ें अवॉइड करनी है, वो सब हम आज डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो जनरल पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं कि कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करना है तो उसको पूरी तरीके से करना है, मतलब लास्ट तक आंसर ला के और मैच करके और उसको रखना है। ऐसे नहीं है कि चार स्टेप्स करें और उसके बाद हम सोच लेते हैं कि अब हो जाएगा, तो ऐसा नहीं करना है। पूरा ला के आंसर, और अगर टू पाई आंसर है तो टू पाई आया है तो ही अगला क्वेश्चन करना है। अदरवाइज क्या होता है कि एक्चुअल एग्जाम में आपका अगर आंसर डिफरेंट है, पूरा प्रोसेस फॉलो किया आपने, सही तरीके से फॉलो किया है, सब कुछ सही है, लेकिन आंसर डिफरेंट है थोड़ा सा, तो आपको जीरो मार्क्स मिलते हैं। ये मेरा एक्सपीरियंस है UPSC जर्नी का। तो, तो क्वेश्चन को पूरी तरीके से सॉल्व करना है, सॉल्व क्वेश्चन कंप्लीटली, ये फर्स्ट पॉइंट ध्यान में रखना है हमने। सेकंड है कि एग्जाम में जाने से पहले एटलीस्ट थर्टी टेस्ट सॉल्व करना है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि 2020 के मेंस के टाइम मैंने तीन बार मैथ्स का सिलेबस कंप्लीटली कर लिया था, हर एक एक्सरसाइज का एक एक क्वेश्चन किया था, लेकिन एक भी टेस्ट नहीं लगाया था। उसका नुकसान ये हुआ था कि मेरे मैथ्स में दोनों में, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस और सिविल सर्विस एग्जाम में, दोनों में ही मार्क्स कम रहे थे। तो एग्जाम में बैठने के बैठने से पहले एटलीस्ट थर्टी टेस्ट सोल्व करने हैं। तो उसके लिए टेस्ट सीरीज के लिए मैंने Mathocrat की टेस्ट सीरीज रिलीजियसली फॉलो करी थी। उसके साथ साथ मैं मार्केट से एक और टेस्ट सीरीज उठाता था और उसको घर पे ही सॉल्व करता था। तो थर्टी टेस्ट सॉल्व करने हैं। और तीसरा जनरल पॉइंट ध्यान में रखना है, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस और सिविल सर्विस दोनों के पुराने पंद्रह साल के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और जो जो क्वेश्चन मुश्किल लगे उन सबको फिफ्टीन ईयर्स के सारे पीवाईक्यू सॉल्व करने हैं। और टॉपिक वाइज भी कर सकते हो, ईयर वाइज भी कर सकते हो। और उनमें से जो जो क्वेश्चन मुश्किल लगे उनको नोट डाउन करना है। जो क्वेश्चन एक बार में नहीं हुआ उसको नोट डाउन करना है, उसका ईयर लिखना है, उसका आंसर लिखना है। एक अलग से नोटबुक बनानी है जिसमें से फॉर एग्जांपल मैंने 2008 का पेपर उठाया और 2008 के पेपर में से मेरे से चार क्वेश्चन हो गए, चार नहीं हुए। तो जो चार नहीं हुए उनको नोट डाउन करना है। जो चार हो गए वो मुझसे कभी भी करा लो, हो जाएंगे दोबारा भी, लेकिन जो नहीं हुए उनको अलग से एक नोटबुक नोटबुक बनानी है पीवाईक्यू की और उसमें नोट डाउन करना है। और ये सेम ही रूल टेस्ट सीरीज में फॉलो करना है। मैं क्या करता था कि टेस्ट लगाया और टेस्ट में चार क्वेश्चन ऐसे थे जो मुझसे हुए ही नहीं, जो आते ही नहीं थे। दो क्वेश्चन ऐसे थे जिसमें कैलकुलेशन एरर हो गई। तो मैं एक टेस्ट सीरीज की नोटबुक रखता था जिसमें क्या करता था कि जो कैलकुलेशन एरर हुई उसके ऊपर लिख देता था कि इन क्वेश्चन में कैलकुलेशन एरर हुई और कहाँ पे एरर हुई वो भी नोट डाउन करता था और उनको अलग से उसके आंसर सहित लिखता था। सेकंड ये कि जो जो क्वेश्चन नहीं हुए मुझसे या जो आते नहीं थे उनको भी नोट डाउन करता था। इस करके मेरे पास चार पांच ऐसी नोटबुक हो गई थी जिसमें पीवाईक्यू के जो मुश्किल क्वेश्चन है वो, या फिर थर्टी टेस्ट में से जो टेस्ट में मुझसे नहीं हुए, जो गलत हुए मुझसे या जो नहीं मुझे आते थे, वो सारे क्वेश्चन आते थे, वो उसमें नोट डाउन कर रखे थे। तो जब भी मैं रिवाइज करता था तो एक एक तरह से पूरा सिलेबस रिवाइज हो जाता था, क्योंकि हर एक चैप्टर के मुश्किल क्वेश्चन उसमें आ गए थे। तो इजी क्वेश्चंस तो क्या होता है, हमसे कभी भी करा लो हो जाते हैं। फॉर्मूला धीरे धीरे प्रैक्टिस के साथ सारे याद हो गए थे। तो मैंने फॉर्मूला फॉर्मूला शीट के नोट्स नहीं बनाए थे सेपरेटली। फॉर्मूला शीट के मैंने सेपरेटली नोट्स नहीं बनाए थे, मैंने टॉपर्स की फॉर्मूला शीट उठाई थी और उनको रिवाइज कर लिया था। और धीरे धीरे प्रैक्टिस के साथ मेरे को फॉर्मूला लगभग याद हो गए थे, तो उसकी मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी थी। लेकिन मैंने ये चार पांच नोटबुक मेरी ऐसी बनी थी जिसमें मुश्किल क्वेश्चंस हो रहे थे। ये तो जनरल स्ट्रेटजी है with respect to mathematics optional. और अब अब सोर्सेज और टॉपिक वाइज डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले सबसे पहले लीनियर अलजेब्रा। लीनियर अलजेब्रा तो मेरा बैकग्राउंड मैथ्स मैथ Mathematics से रहा है। मैंने बीएससी, एमएससी और जेआरएफ गेट ये एग्जाम्स किए थे। तो लीनियर अलजेब्रा इस एग्जाम की तैयारी करनी स्टार्ट से ही पहले से आता था। तो मुझे ऐसा चाहिए था कि कोई भी नोट्स चाहिए जो शॉर्ट नोट्स हो या फिर कोई ऐसी बुक हो जो मैं जल्दी रिवाइज कर सकूं। तो इसके लिए कृष्णा सीरीज की बुक मैंने रिफर करी थी।
और अब तो Mathocrat के भी नोट्स आ गए लीनियर अलजेब्रा के, तो ये भी काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव और बहुत अच्छे नोट्स है, उसमें पी बाई क्यू भी इंक्लूडेड है, तो ये भी रिफ़र कर सकते हैं। इस अटेम्प्ट में जो जो नोट्स Mathocrat के नवंबर से पहले आ गए थे उनको मैंने रिवीजन के लिए काम में लिया था। और दूसरी लीनियर अलजेब्रा में एक और चीज़ हम कर सकते हैं कि कैलकुलेटर का use to find eigen values, to solve the third degree equation, to find eigen values, उसमें कैलकुलेटर का यूज़ कर सकते हैं। मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट निकालने के लिए, मैट्रिक्स का इनवर्स निकालने के लिए, तो वो कैलकुलेटर का यूज़ करें तो टाइम बच जाएगा बहुत सारा। सेकंड टॉपिक है कैलकुलस। इसके लिए मैंने कृष्णा सीरीज की ही बुक की थी, इंटीग्रल कैलकुलस और डिफरेंशियल कैलकुलस दोनों कृष्णा सीरीज की बुक करी थी और बार बार की थी उसके, और मुश्किल क्वेश्चंस को अलग से बुक में से ही नोट डाउन कर लिया था कि ये क्वेश्चंस ऐसे हैं जिसको मुझे याद रखना है और कोई भी टॉपिक छोड़ना नहीं है। फॉर एग्जांपल, एक पहले दस साल तक लगातार क्वेश्चन नहीं आया था किसी एक टॉपिक का, और उसके बाद एसिम्प्टोट का क्वेश्चन नहीं आया था, उसके बाद 2020 में अचानक क्वेश्चन आ गया था। कर्व ट्रेसिंग का क्वेश्चन नहीं आता था पहले, फिर 2022 में शायद हाँ कर्व ट्रेसिंग का क्वेश्चन आ गया था। तो ऐसे कोई भी टॉपिक जो सिलेबस में मेंशन्ड है सारे के सारे कैलकुलस के करने, ऐसे नहीं है कि पिछले दस साल में इससे क्वेश्चन नहीं आया तो अब नहीं आएगा, तो ये गलती नहीं करनी है। और थर्ड टॉपिक है एनालिटिक ज्योमेट्री। एनालिटिक ज्योमेट्री के लिए मैंने पी एन चटर्जी की बुक करी थी। शुरू शुरू में ऐसे लगता था कि ये बड़ी बुक है नहीं होगी, लेकिन धीरे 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 कुछ मल्टीपल रिवीजन के साथ वो बुक आसान लगने लगे और क्वेश्चन उसी बुक में से आते हैं, तो इसलिए अदर बुक करने की ज़रूरत नहीं है। पी एन पी एन चटर्जी बहुत अच्छी बुक है और उसी को सोल्व करना चाहिए। तो ये फर्स्ट पेपर के पार्ट ए के सोर्सेज है। अब पार्ट बी, ओडी। ओडी के लिए एक बुक आती है, एम डी राय सिंघानिया की बुक आती है, जो ओडी और पीडी दोनों के लिए मैंने ये रिफ़र करी थी। और इस बुक में ये है कि इस बुक में जो जो मुश्किल क्वेश्चन लगे उसी टाइम उनको स्टार कर दिया था। और जब सेकंड रिवीजन थर्ड रिवीजन होता था तो जो स्टार्ड क्वेश्चन होते थे ओनली उनको ही सॉल्व करता था, क्योंकि बहुत बड़ी बुक है, सारे क्वेश्चन सॉल्व करने जाएंगे तो सारे बहुत टाइम कंज्यूम हो जाएगा। ओडी जैसे सिंपल टॉपिक के लिए इतना टाइम देना वर्थ इट नहीं होता, तो फिर उसके लिए मैंने स्टार क्वेश्चन कर दिए थे और उन स्टार क्वेश्चन को ही बार बार सोल्व करता था। अदरवाइज स्टार ना करो तो फिर वो अच्छे क्वेश्चन छूट जाते हैं सेकंड रिवीजन में, तो फिर से नुकसान हो जाता है। और वेक्टर एनालिसिस के लिए मैंने कृष्णा सीरीज की बुक पढ़ी थी। कृष्णा सीरीज के साथ साथ एक वो जो डिफरेंशियल ज्योमेट्री है उसके टॉपिक है, फॉर एग्जांपल कर्वेचर है, टोर्सन है, उसके लिए कोई पीडीएफ मिल गई थी वो करी थी, और प्लस कृष्णा सीरीज। अब तो शिवराज सर के नोट्स आ गए तो उसमें से कर सकते हो। और थर्ड है फिजिक्स के टॉपिक, डायनेमिक्स और और स्टैटिक्स। तो ये मैंने Mathocrat के यूट्यूब चैनल से किए थे दोनों टॉपिक, और प्लस कृष्णा सीरीज के बुक सोल्व करी थी। अब तो सर के हैंड रिटन नोट्स भी आ गए, उसमें से कर सकते हो। मैंने ये इनके यूट्यूब चैनल से नोट्स बनाए थे, ऐसे नहीं था कि एक बार देख लिया फिर ठीक है फिर भूल जाएंगे हम लोग वापस। तो मैंने क्या करा था, हर एक क्वेश्चन जो सर ने पढ़ाया था यूट्यूब चैनल पे उसको नोट डाउन किया था, और प्लस प्रीवियस ईयर सारे क्वेश्चन सोल्व किए थे वो भी लिख लिए थे कि इसके क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि लगभग रिपीट हो जाते हैं, तो क्वेश्चन अगर याद रह जाए तो अच्छी बात है। उसके अलावा कृष्णा सीरीज में जितने क्वेश्चन है वो सोल्ड क्वेश्चन जो है वो लगभग सारे सोल्व करने की कोशिश करी थी। तो ये हो गया पेपर वन का। और पेपर टू का, पेपर टू का पहला टॉपिक है मॉडर्न अलजेब्रा। मॉडर्न अलजेब्रा का ऐसा था कि मेरा बैकग्राउंड प्योर Mathematics में था, बीएससी एमएससी प्योर Mathematics बहुत अच्छा था, तो तैयारी स्टार्ट करने से पहले से मेरे को मॉडर्न अलजेब्रा बहुत अच्छे से आता था। मैं पहले गैलियन की बुक कई बार सोल्व करी है, तो मॉडर्न अलजेब्रा के साथ मैं कंफर्टेबल था। तो नए एस्पिरेंट्स को कैसे मॉडर्न अलजेब्रा करनी है, कितना टाइम देना है, वो मैं सही से नहीं बता पाऊंगा, क्योंकि मैंने जब तैयारी स्टार्ट करी थी तब मेरा मॉडर्न अलजेब्रा ऑलरेडी बहुत अच्छा था। तो उसके बाद गैलियन क्या था कि टाइम बहुत कंज्यूम कर रही थी और मुझे लग रहा था कि क्वेश्चंस उस लेवल के नहीं आ रहे हैं जो गैलियन में दिए हैं, तो मैंने बुक शिफ्ट करी और आर कुमार पे आया था। आर कुमार आसान बुक है और इससे लगभग 90% of the questions of UPSC civil service and forest service question R Kumar से हो जाते हैं और ये जल्दी रिवाइज होती है। तो मैंने फिर आर कुमार पे शिफ्ट किया था और मुझे लगता है कि आर कुमार बुक इस एग्जाम के लिए सफिशियंट है और modern algebra topic. Second topic है कॉम्प्लेक्स एनालिसिस। इसके लिए मैं फुल्ली कृष्णा सीरीज पे रिलाई किया था।
कृष्णा सीरीज कॉम्प्लेक्स के लिए। और थर्ड टॉपिक है एलपीपी। एलपीपी के लिए ऐसे था कि ये इजी टॉपिक है, कोई भी कोचिंग जो शॉर्ट में हो, और उसके नोट्स उठा के पढ़ लिए थे मार्केट से मैंने। और फोर्थ टॉपिक है रियल एनालिसिस। रियल एनालिसिस का भी सेम ही सिनेरियो था कि मॉडर्न अलजेब्रा की तरह रियल एनालिसिस मुझे भी बहुत अच्छे से पहले से आती थी, तो मैंने इसके लिए मलिक एंड अरोड़ा बुक को बार बार रिवाइज किया था। और एक और काम किया था कि मलिक एंड अरोड़ा बुक के जो जो थ्योरम्स मुझे लगता था कि ये मैं बार बार भूल रहा हूँ या फिर ये ऐसे क्वेश्चंस है जो एग्जाम में आ सकते हैं, थोड़े मुश्किल क्वेश्चन है, याद नहीं रह रहे हैं, तो मैंने बीस एक पन्ने में समरी बनाई थी मलिक एंड अरोड़ा की। तो, तो लास्ट में रिवीजन के लिए modern algebra, Malik and real analysis इनको रिवाइज करना पड़ता है, तो उसमें बहुत हेल्प किए थे ये बीस पन्ने के नोट्स, क्योंकि जो जो मुश्किल थ्योरम्स होती है वो सब लास्ट में दोबारा याद हो जाती थी और मैंने इसकी इसकी समरी काम आई थी। फिफ्थ टॉपिक इसमें है पीडी। पीडी के लिए वही बुक है, एमडीआर की बुक आ, की थी, जो ओडी के लिए की थी वही बुक है एमडीआर की बुक। और सिक्स टॉपिक इसमें है NA numerical analysis. Numerical analysis के लिए जैन एंड जैन, जैन अयंगर जैन बुक आती है, वो रिफर करी थी मैंने। और इसी के साथ साथ कैलकुलेटर का बहुत अच्छा यूज़ इसमें करना पड़ता है। फॉर एग्जांपल अगर गॉस सीडल मेथड है उसको हम कैलकुलेटर में फंक्शन सेट करके करें तो वो लगभग एक या दो मिनट का मेथड है, लेकिन अगर उसको मैनुअली तीन रिपीट रिपीटेशन करेंगे तो उसमें बीस मिनट लग जाएंगे। तो कैलकुलेटर का यूज़, कैलकुलेटर सीखना, साइंटिफिक कैलकुलेटर का यूज़ कैसे करना है, कुछ यूट्यूब पे वीडियोस है जो हेल्प करते हैं इसको कैलकुलेटर कैसे सीखना है। और कैलकुलेटर वो नाइन नाइन वन ई एक्स करके कैलकुलेटर था कोई, S U nine nine one, वो कैलकुलेटर अलाउड है एग्जाम में और वही यूज़ किया था। उससे पहले एक एटी टू एम एस करके कैलकुलेटर आता है, उसमें एक तो इतने सारे फंक्शन से साथ में काम नहीं करते हैं और इतना हेल्पफुल नहीं है उसमें, ओनली एक ही मेथड शायद सोल्व कर पाते हैं हम, सारे नहीं होते हैं इसमें। रंगे कट्टा और गॉस सीडल, हर तरह का न्यूटन रेप्सन, सब सब मेथड, बाइसेक्शन मेथड, सब कैलकुलेटर ये नाइन नाइन वन सोल्व कर देता है। तो दूसरा इसका कंप्यूटर वाला जो पार्ट है वो फिर कोई इंटरनेट से टॉपर्स के नोट्स डाउनलोड किए थे और उनसे किया था, बुलियन अलजब्रा और उसका कंप्यूटर वाला, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग जो सी या फिर बेसिक का है, वो टॉपर के नोट्स डाउनलोड किए थे और उनको ही बार बार किया था। और लास्ट में जो फिजिक्स पार्ट है वो Mathocrat से किया था।
फिजिक्स पार्ट जिसमें Mechanics और फ्लूइड डायनेमिक्स है, उसका Mathocrat के वीडियोस के साथ साथ जो एमडीआर बुक के चैप्टर सर ने बताए थे कि ये ये सेक्शन करने हैं फ्लूइड डायनेमिक्स के, इस चैप्टर का ये सेक्शन, इस चैप्टर का ये सेक्शन, वो किए थे। और Mechanics में कृष्णा सीरीज की बुक पढ़ी थी लेकिन वो ज़्यादा समझ नहीं आई थी, तो ओनली Mathocrat के नोट्स और इनके वीडियोस पे ही डिपेंडेंट रहा था मैं, और पीवाईक्यू सॉल्व किए थे बार बार। तो ये Mathematics के ओवरऑल सोर्सेज है। और ओवरऑल स्ट्रेटजी ये थी कि मुश्किल क्वेश्चंस के नोट्स बनाने हैं, पीवाईक्यूज जो जो मुश्किल है, जो गलत हुए उनको सोल्व करना, और एटलीस्ट एग्जाम में बैठने से पहले थर्टी टेस्ट सोल्व करने हैं हमने, चाहे घर पे करो चाहे एग्जाम सेंटर पे जाके करो। और Mathocrat की टेस्ट सीरीज बहुत एग्जाम रिलेवेंट थी और एग्जाम के लिए प्रिपेयर करने वाली थी। थोड़े मुश्किल क्वेश्चंस आते, आते थे, उससे ये होता था कि मुश्किल क्वेश्चंस को स्ट्रेस में कैसे हैंडल करना है वो सीख रहे थे हम लोग। तो एग्जाम में थोड़ा सा आसान होगा तो इजीली बिना बिना कैलकुलेशन एरर किए हम सोल्व कर लेंगे। और एक मेन इंपॉर्टेंट चीज़ Mathematics Optional में ध्यान रखनी है कि कैलकुलेशन एरर जो होता है ना वो सबसे ज़्यादा नुकसान करता है। आप बीस नंबर का कम अटेम्प्ट कर लो लेकिन कैलकुलेशन एरर ना करो, क्योंकि वो सीधा बीस का जीरो हो जाता है। स्टेप मार्किंग इसमें होती है लेकिन स्टेप मार्किंग बाद में होती है कि आपने पूरा सोल्व किया, करेक्ट आंसर किया, उसके बाद स्टेप मार्किंग होगी कि कोई स्टेप मिस तो नहीं करी है कि 20 नंबर का क्वेश्चन है, आपका सही आंसर है तो 20 में से कितने काटे हैं, कितनी आपने स्टेप मिस करी है उसके कितने काटे हैं। ऐसे नहीं होता है कि आपका आंसर गलत है और फिर आपके स्टेप्स के मार्क्स मिलेंगे, नहीं, आंसर गलत है तो जीरो नंबर। मेरा एक्सपीरियंस ये रहा है कि पिछले मेरा ये पांचवा मेंस था सिविल सर्विस और फॉरेस्ट सर्विस दोनों में, तो फॉरेस्ट सर्विस में तीसरा था और सिविल सर्विस में चार दिए हैं। तो Mathematics में नंबर 275 280 मार्क्स आए हैं मेरे। तो उसमें यही एक्सपीरियंस था कि जब कम आए तब ऐसे था कि कैलकुलेशन एरर बहुत ज़्यादा हुई थी, और जब ज़्यादा आए तब ये था कि कैलकुलेशन एरर नहीं करी थी, अटेम्प्ट कम मार्क्स का किया था लेकिन करेक्ट किया था। तो ये चीज़ बहुत ध्यान देने वाली है Mathematics Optional के साथ। और आज हम Mathematics Optional का ही डिस्कस कर रहे थे, आगे प्रीलिम्स के लिए भी एक स्ट्रेटजी वीडियो बनाएंगे कि कैसे इस बार भी मेरे 96 मार्क्स थे 2023 वाले में, और उससे पहले 110 से 112 115 मार्क्स आए हैं प्रीलिम्स में। तो उसके लिए क्या करना है हमने, कैसे स्ट्रेटजी, कैसे पढ़ाई करनी है, क्या क्या सोर्सेज है, वो भी डिस्कस करेंगे। Thank you, thank you very much, thank you Mathocrat for giving me opportunity to share my strategy with respect to mathematics optional with the aspirants. Thank you.